हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LEARNING NEED पर। और जैसा कि आपको पता है कि लैंग्वेज क्लास में हम देखते हैं हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश, इन तीनों में से कोई एक। तो आज हम संस्कृत का जो है एक सेट देखने वाले हैं और संस्कृत में आज हम एक बहुत ही अच्छे टॉपिक के प्रश्न और तरह-तरह के प्रश्न देखने वाले हैं। वो टॉपिक है अव्यय। ठीक है, तो आज हम अव्यय का प्रैक्टिस सेट देखने वाले हैं, उसमें कितने तरह के प्रश्न बन सकते हैं वो हम देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन फटाफट से। जो लोग भी चैनल से जुड़ चुके हो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है ईदानीम किसका वाचक है। अच्छा, जिन लोगों को अव्यय पता नहीं है, एक शॉर्ट सा मैं बता दूं कि अव्यय होते क्या हैं। ऐसे शब्द होते हैं जिनका काल या वचन, विभक्ति, लिंग, इन सब के प्रभाव से इनका रूप परिवर्तित नहीं होता, या ये कह सकते हैं कि इनका रूप नहीं चलता है, शब्द रूप इनका नहीं चलता है, आप ऐसे कह दीजिए, है ना। तो वो कहलाते हैं अव्यय, यानी जिसका व्यय ना हो वो शब्द है अव्यय, किसी भी वजह से। ठीक है, इदानीम किसका वाचक है? काल का, रीति का, सर्वनाम का, मनोविकार का। तो देखिए अव्यय जो हैं वो कई सारे हैं, कुछ काल को दर्शाते हैं, कुछ स्थान को दर्शाते हैं, जैसे यहाँ, वहाँ, जहाँ स्थान को दर्शाएगा, है ना, अभी, आज, कल, ये सब क्या है, काल को दर्शाएंगे। तो इसी तरह से, ठीक है, कुछ जो है आपके सम, मतलब संबोधन को दर्शाते हैं, जैसे भो, अरे, है ना, ये चीज़ है। तो इदानीम जो है वो काल का वाचक है। शनैः अव्यय कैसा है? कालवाचक है, रीतिवाचक है, प्रकीर्णक, प्रकीर्णक है या मनोविकार है? शनैः ये कैसा अव्यय है? अच्छा प्रश्न है ये। तो ये क्या है? प्रकीर्णक है। इसका अर्थ होता है धीरे। शनैः का मतलब होता है धीरे, कोई काम करो, कैसे करो, धीरे करो, चलो धीरे धीरे चलो। यथा किसका वाचक है? रीति का, स्थान का, सर्वनाम का या समय का? देखिए प्रश्न ऐसे भी बनते हैं अव्यय से, ध्यान रखना है आपको इन चीज़ों का। यथा, यथा जो है वो जाहिर सी बात है स्थान का तो नहीं ही है, समय भी नहीं दर्शा रहा है, कोई सर्वनाम भी नहीं दर्शा रहा है। सर्वनाम कब होगा? जब कोई संज्ञा के लिए प्रयुक्त होगा। तो ये फिर आपका बचा ऑप्शन नंबर ए, रीति का। किनके रूप सभी लिंगों, वचनों और विभक्तियों में एक समान रहते हैं? संधि के, अव्यय के, समास के या प्रत्यय के? तो अभी मैंने बताया था स्टार्टिंग में ही अव्यय के। जो विशेषण किसी काल का बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये बहुत आसान प्रश्न है। काल का बोध कराएंगे तो कालवाचक कहलाएंगे, ऑप्शन नंबर ए। दिक अव्यय किसका बोधक है? मन के भावों का, काल का, रीति का या समय का? दिक।
ये मन के भावों का अव्यय है, है ना। आप लोगों ने जैसे धिक वर्ड सुना होगा, किसी भी आप पैराग्राफ पढ़ते हैं या फिर कह सकते हैं कि पैस अनसीन पैसेज वगैरह जो सॉल्व करते हैं संस्कृत में, उसमें ये वर्ड्स आपको बातचीत के जहाँ पे डायलॉग्स वाले सेंटेंसेस होते हैं, वाक्य होते हैं, वहाँ पे आपको ये मिल जाता है। धिक्कार जो है वो धिक्कार को दर्शाता है, धिक्कार है तुम पर, ऐसा है ना, धिक्कार सूचक कह सकते हैं इसको हम। स्थानवाचक क्रिया विशेषण इनमें से कौन सा है? अधुना, अत्र, इव, अतः। अधुना, अत्र, इव, अतः। स्थानवाचक जो स्थान को दर्शा रहा है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे अत्र, तत्र, कुत्र ये सारे जो आपके होते हैं वो स्थानवाचक होते हैं ना, यहाँ, वहाँ, जहाँ, कहाँ। तो यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अत्र, यहाँ। संस्कृत में जिन शब्दों के रूपों में कभी कोई परिवर्तन नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? तो बात वही है जो ऊपर समझाया था, है ना, बस प्रश्न पूछने का तरीका अलग अलग है। समास, संधि, अव्यय या उपसर्ग। अव्यय कहलाते हैं निश्चित रूप से जिनका व्यय नहीं होता। इनमें से शोक शोक सूचक अव्यय कौन सा है जो शोक को दर्शाता हो? हा, आह, ऐ, अरे। शोक सूचक अव्यय, उत्तर सही होगा हाँ। आप लोगों ने जो भी कभी पढ़ा होगा, संस्कृत की बुक्स पढ़ी होंगी, संस्कृत के बच्चों की बुक पढ़ी होगी, तो उसमें डायलॉग्स रहते हैं, उसमें कहानियाँ रहती हैं, तो उसमें कोई ये बोलता है तो वो शोक में रहता है तो हाँ आगे लिखा रहता है, फिर उसके बाद आगे की चीज़ें लिखी रहती हैं, ठीक है। एव किस संदर्भ में प्रयुक्त किया जाता है? निश्चयात्मक में, प्रश्नबोधक में, क्रिया विशेषण में या सादृश्य में? एव, तो एव का अर्थ क्या होता है? ही। एव का अर्थ होता है ही, जैसे जाना ही है, करना ही है, ऐसा ही, ठीक है। तो क्या हो गया? निश्चय हो गया ना, तो आपका ऑप्शन नंबर ए हो गया निश्चयात्मक। अच्छा, अव्यय का जो आपको हिंदी नहीं बनेगा तब आपके लिए उत्तर, सही उत्तर लगा पाना मुश्किल होगा थोड़ा। कॉमन से वर्ड्स हैं, अगर आप सारे सारे नहीं, जितने ज़्यादा हो सके उतने अव्यय के हिंदी भी याद कर लेते हैं, अर्थ शब्दार्थ याद कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात तो जो CTET वगैरह में आप करते हैं अपठित गद्यांश, तो उसमें ये सारे प्रयुक्त होते हैं, तो इसका अर्थ समझने में या प्रश्नों में ही आते हैं, प्रयुक्त होते हैं, तो उसका अर्थ समझने में आपको बहुत आसानी हो जाती है। जो अव्यय शब्द दो या दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ते हैं वो क्या कहलाते हैं? रीतिवाचक, समुच्चय बोधक, कालवाचक, मनोविकार सूचक। दो शब्द दो वाक्य को जोड़ते हों ऐसे अव्यय क्या कहलाते हैं? तो ऐसे अव्यय कहलाते हैं समुच्चय बोधक। धर्मम ब्लैंक सुखम न भवति। अब अब आपको इस सेंटेंस, इस वाक्य के अनुसार अपनी कॉमन सेंस का प्रयोग करना है, अपने थोड़े से ज्ञान का प्रयोग करना है और बताना है यहाँ पे कौन सा अव्यय आना चाहिए।
तो अव्यय से प्रश्न ऐसे भी बन सकता है। धर्मम ब्लैंक सुखम न भवति स्वः अपि विना शनैः। अगर इनकी हिंदी पता है तब तो आपसे बहुत अच्छे से ही बन जाएगा। श्वः मतलब आने वाला कल होता है, टुमारो, है ना। अपि मतलब भी होता है, ऐसा भी है, ठीक है। शनैः मैंने बताया था अभी धीरे, विना मतलब बिना, है ना। तो धर्मम विना सुखम न भवति यानी धर्म के बिना सुख नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। अभ्यासेन ब्लैंक कौशलम प्राप्यते। अब यहाँ पे क्या आएगा, ये भी प्रश्न आपका जो पहले का प्रश्न था उसी के अनुसार है। एव अपि सह शनैः। अभी मैंने इन सभी का अर्थ आपको बता दिया। शह मतलब होता है साथ में, है ना, एक ये बचा था। तो यहाँ पे ही आने का सेंस नहीं है। अभ्यासेन यानी अभ्यास से कौशल प्राप्त होता है, भी सॉरी ही बोल रहे थे, ये ही है, ये भी है, सह है मतलब साथ और शनैः है। चलिए देख लेते हैं इसका जो सही उत्तर होता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, एव हो जाएगा। अभ्यास से ही कौशल प्राप्त होता है। अब अब ये लगाते तो हो जाता है अभ्यास से भी कौशल प्राप्त होता है, अभ्यास के से साथ कौशल प्राप्त होता है, और शनैः तो मतलब धीरे होता है, तो ये तो खैर सेंस ही नहीं बनता। गृहम ब्लैंक गच्छ विना प्रति सह अलम, क्या आना चाहिए? सीधा सा आपका जो एक वाक्य है, गृहम घर, गच्छ जाने की बात हो रही है, ठीक है। तो घर की तरफ जाने की बात होगी, घर जाने की बात हो रही है, घर को जाने की बात हो रही होगी, है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, प्रति हो आना चाहिए कि, ठीक है। बिना मतलब गृह के बिना गच्छ मतलब ऐसा कुछ सेंस ही नहीं बनता है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी आएगा। मम अध्यापकः ब्लैंक न अपाठयत तथा वा कथम श्वः। तो बहुत ही इसको गेस करना आसान है। धातु रूप आप लोगों ने पढ़े हैं, देख रहे हैं अ लग जाता है धातु रूप किसी भी धातु रूप के पहले, तो मतलब वो भूतकाल हो जाता है, पास्ट टेंस हो जाता है। तो यानी बात हो रही है भूतकाल की कि मेरे अध्यापक ने शायद मतलब बीते हुए जो भी समय बीत गया उसमें नहीं पढ़ाया, है ना, ऐसा कुछ कहना चाह रहा है, कुछ कुछ, है ना। तो यानी बीता हुआ समय आपको बताना है, समय की बात हो रही है। अब यहाँ पे समय में सिर्फ ये दो ही अव्यय प्रयुक्त हुए हैं। इसका अर्थ होता है आने वाला कल और इसका अर्थ होता है बीता हुआ कल। तो क्या सही उत्तर होगा? बीता हुआ कल, है ना, कि क्योंकि भूतकाल की बात हो रही है, बीते हुए कल की बात हो रही है। तो ये हमारा सेशन था, छोटा सा था, पंद्रह प्रश्न हमने अव्यय के देखे हैं फटाफट से शायद।
और इनमें से सही कितने हुए हैं ये आपको कमेंट करके बताना है, और उसके साथ में वीडियो को लाइक भी कर देना है, शेयर भी कर देना है, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर देना है, ठीक है। ऑल्सो माफ़ी चाहूँगी, थोड़ा सा क्लास जो है वो कंटिन्यू नहीं हो पा रही, उसका रीज़न सब आपको पता ही है, कहीं ना कहीं नई जिम्मेदारियाँ, नई चीज़ें एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। कोशिश ज़रूर है कि क्लासेस हों, एक बार सारी चीज़ें स्टेबल हो जाएं, एक दिनचर्या डिसाइडेड हो जाए तो फिर उसके बाद चीज़ें होंगी, पर अभी थोड़ा सा थोड़ा समय you know उठापटक हो रही है तो वो लगेगा ही। एंड सभी आप लोगों की विशेष रही हैं और मेरी विशेष आप लोगों के साथ हैं, साथ अंत तक रहेगा एकदम, जब तक आपकी जॉब लग नहीं जाती है तब तक इस चैनल का साथ आपको मिलेगा। जितना हो पाएगा उतना ही होगा, बहुत पैसे कमाने के चक्कर में ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं कि कुछ भी दिया जाएगा, जो भी कंटेंट है आपके जो काम का रहेगा वही मिलेगा, ठीक है। तो खैर चैनल पे न्यू है तो एक बार सब्सक्राइब थोड़ा सा कर दीजिएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.